हेलो बच्चो आज हम पढ़ेंगे हिंदे ब्रिमजिम पाठ दो भालू ने खेली फुटबॉल सर्दियों का मौसम था सुभा का वक्त चारो और कोहरा ही कोहरा एक शेर का बच्चा सिमट कर गोल मटोल बना जामुन के पेड की नीचे सोया हुआ था बच्चो जब सर्दियों का मौसम आता है तो हमें बहुत ठंड लगती है और चारो और कोहरा ही कोहरा रहता है सेर के बच्चे को बहुत ठंड लग रही थी इसलिए वो गोल बन कर सिमट कर बैट गया था इधर भालू साहब सेर पर निकल तो आए थे लेकिन पच्चता रहे थे तभी उनकी नजर जामुन के पेड के नीचे पड़ी आखे फैलाई अकल दोडाई आहा फुटबॉल सोचा चलो इससे खेल कर कुछ गर्मी हासिल की जाए भालू ने गोल मटोल बने सेर के बच्चे को फुटबॉल समझ लिया फिर आओ देखा ना ताओ भालू जी ने पैर से उच्छा दिया सेर के बच्चे को हडबड़ी में सेर का बच्चा दहाड़ा और फिर पेड़ की एक डाल पकड़ ली मगर डाल तूट गई भालू साहब जल्दी ही मामला समझ गए पच्चता आए लेकिन अगली ही पल दोड़ कर कुर्ची से दोनों हाथ बढ़ाएं और सेर के बच्चे को लपक लिया नहीं सेर का बच्चा है अरे यह क्या सेर का बच्चा फिर से उच्छालने के लिए कह रहा था एक बार फिर भालू दादा ने उच्छाला फिर दो बार, तीन बार, फिर बार बार यहीं होने लगा सेर के बच्चे को उचलने में मजा रहा था परन्तु भालू ठक कर परिशान हो गया था ओ, किस आफ़त में आफ़ता बार भी बार उच्छाटे ही भालू ने घर की और दौर लगाई और गायब हो गया अब की बार सेर का बच्चा धडाम से जमीन पर आ गया डाल भी तूट गई, तभी माली वहां आया और सेर की बच्चे पर बरस पड़ा डाल तोड़ दी पेड़ की लाओ हर जाना सेर के बच्चे ने कहा, जरा ठीक तो हो लू माली ने कहा, ठीक है, मैं अभी आता हूँ माली के वहां से जाते ही सेर का बच्चा भी नो दो ग्यारा हो लिया उसने सोचा, जान बच्ची तो लाख हो पाए दो ग्यारा होना का मतलब है भाग जाना माली के वहां से जाते ही सेर का बच्चा अपनी जान बचा कर वहां से भाग गया बच्चों, अब हम इस कहानी के प्रश्णों का अभ्यास करते हैं प्रश्ण एक, सेर के बच्चे ने पेड की डाल क्यों पकड़ी? उत्तर, सेर के बच्चे ने गिरने के डर से पेड की डाल पकड़ी प्रश्ण दो, शेर का बच्चा क्यों दहाड़ा? उत्तर, शेर के बच्चे को जब भालू जी ने फुटबॉल समझ कर उचाला तो सेर का बच्चा हडबड़ा कर दहाड़ा उत्तर, भालू साहब पच्चा है क्योंकि उन्होंने सेर के बच्चे को फुटबॉल समझ कर उचाल दिया था उत्तर, भालू ने क्यों कहा? ओ, किस आफ़त में आफ़सा? उत्तर, सेर के बच्चे को उच्चालते उच्चालते भालू ठक कर परिशान हो गया था इसलिए उसने कहा कि किस आफ़त में आफ़सा? नेक्स्ट कुश्चिन, पहले क्या हुआ? फिर क्या हुआ? सबसे पहले भालू साहब सैर को निकले उसके बाद भालू ने सेर के बच्ची को उच्चाल दिया फिर सेर के बच्चे ने पेड की डाल पकड़ ली उसके बाद भालू ने सेर के बच्चे को लपक कर पकड़ लिया और अंत में भालू ने घर की और दौर लगाई वोप यू आल इंजॉइट था लेसन और गोट वेल था एक्सरसाइज चिल्टन रवाइज इट अगें झाल ऱ्लत अंत में… झाल ने सेर के बच्चे बाद में भालू आल झाल झाल के बाद में भाल